प्रशांत जी के लिए आपके भी मन में अगर हज़ारों सवाल उठते हैं ना कि इंसान भी कहीं फ्रॉड ना हो, कहीं ढोंगी ना हो या फिर उन जैसे ही ना हो, तो इस वीडियो को देख लीजिए, आपके सारे प्रश्न के उत्तर आपको मिल जाएँगे। जो भी।
छोड़ने की इतनी जल्दबाजी क्यों है? और ये खूब चल रहा है। दो या तीन नाम हैं, वो दो तीन नाम लेके बार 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 जुमले उछाले जाते हैं कि देखो, आप भी उन्हीं जैसे होगे। क्यों? तुम्हारे दिमाग में यह क्यों नहीं होता कि आप गौतम बुद्ध जैसे होगे? हज़ारों दूसरे भी तो उदाहरण हैं। तुम्हें दिमाग में यह क्यों नहीं आता कि विवेकानंद जैसे होगे? तुम्हारे दिमाग में ये कहाँ से आ गया? सभी झूठे होते सभी झूठे होते हैं। तो गौतम बुद्ध भी झूठे थे, राम भी झूठे थे, कृष्ण भी झूठे थे। जब तुम बोलते हो, अरे ये सब फ्रॉड होते हैं, सारे बाबे फ्रॉड होते हैं। बाबा हूँ नहीं, पर मान लो बाबा हूँ भी तो फिर तो रमन महर्षि को भी फ्रॉड होना चाहिए था ना, उनको भी बोलो फ्रॉड। तुमने तो कह दिया सारे ही फ्रॉड होते हैं। ये क्या मूर्खता है? और मैं बता रहा हूँ, ये बात ये नहीं है कि एक या दो या पाँच लोग पकड़े गए हैं कोई कांड में। बात यह है कि तुम बस इंतज़ार कर रहे थे कि ऐसा कोई घोटाला सामने आए और हम अध्यात्म से दूर भागें, क्योंकि अध्यात्म में भोगने को नहीं मिलता ना। यहाँ बार बार बताया जाता है त्याग संयम त्याग संयम, और उधर सब अप्सराएँ तैयार हैं अपना जिस्म लेके लुभा रही हैं। अध्यात्म के मारे उन पर हम टूट नहीं पा रहे। दुनिया भर की रंगीनियाँ हमें आकर्षित कर रही हैं, उनको हम भोग नहीं पा रहे। बाज़ार हर तरह के मज़े लेकर के हमको निमंत्रण दे रही है, हम बाज़ार के निमंत्रण स्वीकार नहीं कर पा रहे, क्योंकि अध्यात्म कह रहा है कि देखो सच्चाई पर ध्यान दो, ये रोशनियाँ तो दो दिन में बुझ जानी है। अध्यात्म बिल्कुल पुट ऑफ़ कर देता है। हम्म, वो हमको उत्तेजित कर रहे हैं, हाँ, वो हमें अराउजल दे रहे हैं, और अध्यात्म की बातें सुनते हैं तो और हमको तो अराउजल चाहिए ना। वहाँ पे हमको हर तरीके से बुलाया जा रहा है, रिझाया जा रहा है, विज्ञापन, बाज़ार, कंपनियाँ, भोग, ये सब आकर बिल्कुल खींच रहे खींच रहे हैं, लेकिन तभी पीछे से अध्यात्म की आवाज़ आ जाती है कि बेटा तुम किसी झूठी चीज़ में फंस रहे हो, कष्ट मिलेगा। ये आवाज़ बहुत बुरी लगती है। तो इस आवाज़ से बचने के लिए ऐसा करते हैं कि इस आवाज़ को बदनाम कर देते हैं, कह देते हैं कि धर्म चीज़ ही झूठी है। क्यों? क्योंकि दो चार धर्म गुरु पकड़े गए हैं तो धर्म ही झूठा हो गया। बहुत बेईमानी भरी है ना अंदर, बहुत बेईमानी भरी है ना अंदर।
असली बात बताओ, क्यों क्यों नहीं सुनना चाहते मेरी बात? और जो वीडियो मेरा जितना हार्ड हिटिंग होता है, उस पर उतने ज़्यादा कमेंट आते हैं ये बोलते हुए कि ये भी साहब उन्हीं जैसा है, ये भी वैसा ही है, ये भी वैसा ही है। उस कमेंट के आने का मतलब ही यही है कि तुम्हें चोट लगी है। तुम्हें पता है मेरी बात सही है तो मेरी बात से बचने के लिए तुम अपने आप को यह बहाना दे रहे हो कि नहीं नहीं, इस आचार्य की बात मत सुनना, ये भी तो वैसा ही है।